किसान भाइयों नमस्कार और जय श्री राम। अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है, ऐसे में हमारी सरसों की फसल जो है फूल की अवस्था में होगी और काफ़ी ज़्यादा फूल इसी समय आते हैं। और इस समय सबसे बड़ी बीमारी होती है सरसों की जो होती है, उसमें raschusak kit लगता है जिसे माहू कहते हैं। हमारे इधर क्षेत्र में तो माहू कहते हैं और हर जगह अलग अलग नाम से जाना जाता है। कहीं पे चेपा तो कहीं पे कुछ पता नहीं कौन कौन से नाम से वो लोग बोलते हैं। अभी तो फ़िलहाल हमारे यहाँ सरसों में अभी तक इस मौसम में कीट तो नहीं लगे हैं, लेकिन जो एक कोहरा चल रहा है, कभी धूप होती है तो कभी कोहरा हो जाता है, इससे मौसम में के टेम्परेचर में काफ़ी उतार चढ़ाव आता है, जिसकी वजह से माहू का अटैक आने का ज़्यादा संभावना रहती है, जिससे कि हमारी फसल पर काफ़ी बुरा असर पड़ता है। माहू के प्रकोप से अगर ज़्यादा माहू लग जाते हैं तो लगभग पैदावारी में 40 से 50 परसेंट तक कमी आ सकती है, क्योंकि जो माहू होते हैं एक प्रकार के raschusak kit हैं जो सरसों की सबसे बड़ी बीमारी होती है, सरसों में लग जाते हैं तो जिससे हमारा सरसों का विकास और उसमें जो फलियां लगती हैं उसमें दाने नहीं लग पाते हैं। देखिए ये अभी एक पेड़ में यहाँ पर माहू है जो दिख रहा है माहू, इसका विकास बिल्कुल रुक गया है। जो, जो बाकी के फूल हैं इस तरह से चल रहे हैं, लेकिन ये जो है वो फूल इसका देखिए यहाँ पर इसमें माहू लगने के कारण ये बिल्कुल सिकुड़ सा गया है और रुक गया है। और इसमें क्या होगा कि जो इसके नीचे की भी जो फलियां हैं, देखिए इसमें छोटे-छोटे माहू अटके हुए हैं, ये भी रस धीरे-धीरे चूस लेंगे और जो फलियां सिकुड़ के छोटी सी रह के उसमें कोई भी दाना नहीं आने वाला। तो इसके लिए हम दो तीन तरह की दवाइयों का स्प्रे करते हैं, एक रासायनिक और जैविक भी। तो जिसमें हम बताएंगे आपको लोगों को कि <clears throat> इस दवा का अगर स्प्रे करते हैं तो काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेते हैं माहू की समस्या को। तो चलिए जानते हैं इस दवा के बारे में। एक रासायनिक दवा है जिसमें आती है एक क्लोरोपारीफास, जो 25% ईसी में आती है। इसको अगर दो एम एल पर लीटर पानी में मिलाकर हम स्प्रे करते हैं तो काफ़ी अच्छी तरह से काम करती है और माहू कीट जो है बहुत जल्दी से ख़त्म हो जाता है, इसका आगे बढ़ पाते हैं और जो पेड़ पे बैठे बैठे ही सब उसमें चिपक के चिपके ही मर जाते हैं, जिससे हमारे सरसों में ज़्यादा नुकसान नहीं हो पाता। अगर समय से दवा का स्प्रे ना करें तो यही माहू बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे और जो बाकी के फूल आगे विकास जो करेगा उसको होने नहीं देंगे और खा उसको, उसका रस चूस के उसको ख़त्म कर देते हैं।
और फिर हमारी पैदावारी पर असर पड़ता है। तो किसान की तो सबसे बड़ी यही इनकम का स्रोत है कि हमारी फ़सल जितनी ज़्यादा पैदा हो उतना ज़्यादा इनकम होगा। तो इसके लिए हम एक क्लोरोपाइरीफास नाम की दवा आती है, उसका स्प्रे कर सकते हैं दो एम एल पर लीटर के हिसाब से पानी में डाल के। और एक आती है इमिडाक्लोप्रिड करके, बहुत सारी कंपनियाँ बनाती हैं, हर कंपनी की अच्छी होती है, जिसमें लगभग सत्रह दशमलव आठ परसेंट वाली जो इमिडाक्लोप्रिड आती है उसका स्प्रे करें। इसमें ज़्यादा हैवी कीटनाशक का स्प्रे नहीं करना है, हल्का फुल्का कीटनाशक चाहिए होता है, क्योंकि माहो बहुत नाजुक कीड़े होते हैं, मर जाते हैं। तो उसका अगर हम एक एम एल पर लीटर के हिसाब से इमिडाक्लोप्रिड जो सत्रह दशमलव आठ परसेंट वाली आती है उसका स्प्रे करेंगे तो उससे भी माहो बहुत अच्छे तरीके से नियंत्रण में आ जाते हैं। और रही बात जैविक जो आते हैं कीटनाशक, उसमें सबसे बढ़िया नीम का तेल जो आता है वो काम करता है। वो नीम का तेल आप ले लीजिए पचास एम एल पर लीटर के हिसाब से, उसका स्प्रे करिए और वो भी माहो के लिए बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ही असरकारक दवा है, जिसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। तो अगर इस तरह से आप दवाइयों का स्प्रे करेंगे तो माहो को लगभग <clears throat> पूरी हद तक ख़त्म कर सकते हैं और जिससे हमारी आपकी सरसों की फसल बहुत अच्छी हो जाएगी। और सबसे बड़ी समस्या आती है कि सरसों का खेत में दवा छिड़कने के लिए किस तरीके से इसका उपाय करें। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो इसका भी वीडियो बना देंगे हम। वीडियो काफ़ी लंबी ना हो जाए इसलिए हम बस इतनी जानकारी देकर चाहते हैं कि आप लोग वीडियो को लोगों तक शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब भी कर दें ताकि हमें भी थोड़ा सपोर्ट मिले। और हाँ, कुछ कमेंट भी करिए ताकि हमें भी आप लोगों की कुछ जानकारियाँ मेरे तक आए और जानकारी मिले क्या हमने कहा, क्या आप लोग कह रहे हैं, कुछ एक दूसरे की बात को समझा जाए। तो चलिए ठीक है, जय जवान जय किसान।